प्रदीब सिंगर निया धीश दिनेश शर्मा ने इस मामले में आदेश जारी कर कुल्दीब सिंगर और उसके साथी शासी सिंग को अदालत में पेश करने का निया धीश दरसल यह पूरा मामला 4 जून 2017 का है जब भाजपसे निश्कासित विधाय कुल्दीप सिंग सेंगर द्वारा अपने आवास पर नवालिक लड़की से दुशकर्म करने का मामला सामने आया था सेंगर वर्तमान में उतरपदेश की सीतापूर जेल में बंद है वही सेंगर के साथी शासी सिंग पर कथित आरोप है कि उसने लड़की को लालच देकर सेंगर के घर तक महुचाया था आपको बता दे कि पीडिता के पिता का कथित तोर पर 2018 में पोलिस हिरासत में मौत हो गई थी हाली में 28 जुलाई को नाओ में हुए हदसे में पीडिता की चाची और मौसी की मौत को लेकर भी सेंगर के खिलाफे एक मामला दर्ज हुआ है जिसके बाद सुप्रिम कोट के निर्देश पर एक अगस्त को इस केस से संबंदित मामलों को दिले ट्रांसफर करने का आदेश दिया गया था इसके साथ इशिर्स अदालत ने CBI को एक सब्ता के भीतर 28 जुलाई को ही दुर्गहटना से संबंदित जाच और 45 दिनों में दोशकर मामले की जाच पूरा करने का आदेश जारी हुआ था कि दुरुआ है